कहानी की शुरुआत में हमें कुछ डीमन हंटरों को दिखाया जाता है जो 9 साल पुराने व्हाइट डीमन स्नेक को पकड़ रहे होते हैं। तभी वहाँ पर एक सुंदर सी लड़की आती है जो एक डीमन होती है और डीमन हंटर उसको देखकर बचाने के लिए जाते हैं, लेकिन उसी वक्त डीमन हंटरों को मालूम चल जाता है कि ये लड़की एक डीमन है और सारे डीमन हंटर उसको पकड़ने के लिए एक मैजिकल डोर में कैद कर लेते हैं। लेकिन डीमन ज्यादा पावरफुल होता है और मैजिकल डोर को तोड़ के अपने असली रूप में आ जाता है जो एक सेंटीपेड डीमन होती है और सारे डीमन हंटरों से फाइट करने लगती है। लेकिन डीमन हंटर सेंटीपेड डीमन से लड़ नहीं पाते क्योंकि सेंटीपेड डीमन बहुत ही ज्यादा पावरफुल होती है। तभी वहाँ पर इन सारे डीमन हंटरों के मास्टर आ जाते हैं जो डीमन के ऊपर अपने वेपन से अटैक करके उसको घायल कर देते हैं। तभी मास्टर को आसमान में एक सफेद रंग की रोशनी दिखती है जो व्हाइट डीमन स्नेक होती है और वहाँ से जा रही होती है। ये देखकर मास्टर समझ जाते हैं कि सेंटीपेड डीमन हम लोगों के ध्यान को भटकाने के लिए आई थी और मास्टर सेंटीपेड डीमन को अपने डीमन फार्म में कैद कर लेते हैं। दूसरे सीन में हमें एक ऐसे डीमन हंटरों का ग्रुप दिखा जाता है जो बहुत समय से व्हाइट डीमन स्नेक को ढूंढ रहे होते हैं और ये डीमन हंटर का ग्रुप बहुत ही ज्यादा पावरफुल होता है और इनका लीडर इन सभी से कहता है अगर तुम लोग व्हाइट स्नेक डीमन को नहीं ढूंढे तो मैं तुम लोगों को मार दूंगा। इसके बाद हमें एक लड़के को दिखा जाता है जिसका नाम जूजियान होता है और ये एक डॉक्टर होता है जो जड़ी बूटियां लेने के लिए पहाड़ों पर चढ़ा होता है। तभी जूजियान का एक पैर पहाड़ पे से फिसल जाता है और वो पानी में गिर जाता है। जब जूजियान पानी से बाहर निकलता है तो उसे एक छोटे से ब्रिज के ऊपर एक छोटा सा व्हाइट स्नेक दिखता है। जब जूजियान व्हाइट स्नेक को पकड़ता है तो व्हाइट स्नेक बहुत ही ज्यादा ठंडा होता है और ये देखकर जूजियान व्हाइट स्नेक को गर्म करने के लिए अपने कपड़ों के अंदर रख देता है। तभी जूजियान को लगता है कि स्नेक उसको काट रहा है और वो स्नेक को अपने कपड़ों के अंदर से निकाल कर वही फेंक देता है। तभी वहाँ पर एक लड़की आती है जिसके पैर ही नहीं होते हैं और ये एक ग्रीन स्नेक होती है जिसका नाम चैन होता है और जूजियान ग्रीन स्नेक को देखकर वहीं बेहोश हो जाता है। ये देखकर ग्रीन स्नेक जूजियान को मारने के लिए उसके ऊपर अटैक कर देती है, लेकिन तभी वहाँ पर व्हाइट स्नेक भी आ जाती है जिसका नाम बाई होता है जो ग्रीन स्नेक की बहन होती है और व्हाइट स्नेक ग्रीन स्नेक को रोकती है और ग्रीन स्नेक अपने बहन से बोलती है ये इंसान आपको मार रहा था, लेकिन व्हाइट स्नेक उसको सारी बातें बता देती है जिससे ग्रीन स्नेक वहाँ से चली जाती है। इसके बाद जब जूजियान को होश आता है तब वो अपने आप को बाई के पास पाता है। ये देखकर जूजियान तुरंत खड़ा हो जाता है और बाई को thanks बोलकर वहाँ से चला जाता है। लेकिन अब बाई को जूजियान एक अच्छा इंसान लगता है। दूसरी तरफ जब जूजियान अपने घर पहुँचता है तो वो अपने दादी के लिए जड़ी बूटियां लाया होता है जिससे उनकी आंखें ठीक हो जाएं क्योंकि वो देख नहीं सकती थी। इसके बाद हमें उन दोनों डीमन स्नेकों को दिखाया जाता है जहाँ पर बाई अपने बहन चैन से कहती है कि हमें पता लगाना है कि डीमन हंटर के मास्टर हम लोगों को क्यों पकड़ना चाहते हैं और बाई ये चैन से बोलकर वहाँ से इंसानों के विलेज में जाती है। चैन भी अपने बहन के साथ जाना चाहती है पर वो अपने पूरे इंसान के रूप में नहीं आ सकती। दूसरी तरफ हमें गाँव में एक कपल को दिखाया जाता है जो इंटीमेट हो रहे होते हैं। तभी वहाँ पर कोई डीमन आता है और उन कपल के दिल को निकाल कर उन्हें मार देता है। अगली सुबह हमें पांच मरे हुए इंसानों को दिखाया जाता है जिन्हें वही डीमन बुरी तरह से उनके दिल को निकाल कर उन्हें मार दिया होता है और सभी गांव वालों को लगता है कि व्हाइट स्नेक ने ही इन सभी को मारा है। तभी वहाँ पर बाई आ जाती है जो इन सारे गांव वालों की बातें सुन लेती है और उस गांव के सोल्जर्स सभी लोगों से बोलते हैं जो भी व्हाइट स्नेक को पकड़ेगा उसे दस हजार सोने के सिक्के मिलेंगे। ये सुनकर सभी गाँव वाले तैयार हो जाते हैं। इसके बाद हमें जूजियन और उस गाँव के कांस्टेबल को दिखाया जाता है जो उस डीमन के बारे में बात कर रहे होते हैं जिसने इंसानों को मारा है। तभी जूजियन को याद आता है कि मैंने अपना अम्ब्रेला कहीं रास्ते में गिरा दिया है और वो अम्ब्रेला को ढूंढने के लिए उसी रास्ते पर जाता है जहाँ पर उसे बाई दिख जाती है जो उसके अम्ब्रेला को ली होती है और जूजियन बाई को देखकर बहुत खुश हो जाता है। तभी वहाँ पर बारिश होने लगती है और जूजियन अपने अम्ब्रेला को ओपन करता है तो वो ओपन हो जाता है क्योंकि जूजियन का अम्ब्रेला खराब था और उसे एक सपना आया था जिस दिन उसका अम्ब्रेला ओपन हो जाएगा उस दिन उसका सच्चा प्यार उसको मिल जाएगा। तभी वहाँ पर कांस्टेबल आ जाता है जिससे जूजियन को पता चलता है कि उसके फ्रेंड के डैड को स्नेक ने काट लिया है जिससे उनकी तबीयत खराब हो गई है और जूजियन उनको ठीक करने के लिए अपने फ्रेंड के घर जाता है जहाँ पर जूजियन उनका इलाज करता है। लेकिन उसको पता नहीं रहता कि बाई के पास पावर्स हैं और बाई अपने पावर से उनको ठीक कर देती है। लेकिन सभी लोगों को लगता है कि जूजियन ने ही उनको ठीक किया है और जूजियन के फ्रेंड के डैड उन दोनों को रात के डिनर के लिए इनवाइट करते हैं और दोनों राजी हो जाते हैं। इसके बाद दोनों पूरे विलेज में घूमने लगते हैं जहाँ पर जूजियान बाई से पूछता है तुम यहाँ पर किस काम के लिए आई थी। तब बाई बोलती है मैं यहाँ किसी खास जड़ी बूटी को लेने के लिए आई थी जिससे मैं अपने बहन को ठीक कर पाऊँ। यहाँ पर बाई जूजियान को अपना सच नहीं बताती। इसके बाद शाम को जूजियान बाई को अपने फ्रेंड के घर ले जाता है और तभी वहाँ पर बारिश होने लगती है जिससे बाई को थोड़ा घबराहट होने लगती है। जब दोनों अंदर जाते हैं तो वहाँ पर बाई मास्टर को देखती है जो एक बहुत बड़े डीमन हंटर होते हैं और बाई उनको देखकर थोड़ा डर जाती है। जब दोनों डिनर के लिए बैठते हैं तो मास्टर सभी को कोई खास अल्कोहल पिलाते हैं क्योंकि मास्टर को लग रहा था कि ये लड़की एक डीमन है। जूजियन अल्कोहल को आराम से पी लेता है। जब बाई पीती है तो वो अपने असली रूप में आने लगती है लेकिन बाई अपने आप को कंट्रोल करती है। पर मास्टर को पता चल जाता है कि ये लड़की एक डीमन है, अगर बाई एक और ड्रिंक ली तो वो अपने डीमन के रूप में आ जाएगी और मास्टर बाई को एक और ड्रिंक देते हैं। तभी वहाँ पर ग्रीन स्नेक चैन आ जाती है और बाई के ड्रिंक को नीचे गिरा देती है। तभी मास्टर ग्रीन स्नेक को देख लेते हैं और उसे पकड़ने के लिए जाते हैं और मास्टर ग्रीन स्नेक के ऊपर अटैक करके उसको घायल कर देते हैं। तभी मास्टर को फिर से वही सफेद रंग की रोशनी दिखती है और ग्रीन स्नेक वहाँ से भाग जाती है और मास्टर व्हाइट स्नेक को पकड़ने के लिए उस रोशनी के पीछे जाते हैं तो जूजियान भी मास्टर के पीछे जाता है। दूसरी तरफ हमें व्हाइट स्नेक को दिखा जाता है जो जंगल में बुरे डीमन हंटरों को पकड़ लेती है और उसे मालूम चल जाता है कि यही लोग इंसानों के दिल को निकालकर उन्हें मार रहे हैं। तभी वहाँ पर जूजियान भी आ जाता है जिसका फायदा उठाकर बुरे डीमन हंटर वहाँ से भाग जाते हैं। लेकिन अब मास्टर भी बुरे डीमन हंटर को देख लिए होते हैं जिससे उनको पता चल जाता है कि यही लोग इंसानों को मार रहे हैं और व्हाइट स्नेक इंसानों को नहीं मार रही है। लेकिन व्हाइट स्नेक एक डीमन होती है तो मास्टर जूजियान से कहते हैं तुम्हें मालूम चल ही गया कि ये लड़की एक डीमन है। लेकिन जूजियान बाई को अब भी अपना फ्रेंड मान रहा होता है जिससे वो मास्टर की बातों को नहीं सुनता। मास्टर जूजियान से ये भी कहते हैं अगर हम मिल जाए तो हम व्हाइट डीमन स्नेक को पकड़ सकते हैं, लेकिन जूजियान उनकी बातें नहीं सुनता और वहाँ से चला जाता है और ये देखकर मास्टर को बहुत बुरा लगता है। इसके बाद जब जूजियान अपने घर पहुंचता है तो बाई को अपने दादी के पास देखता है और बाई अपने पावर से जूजियान के दादी की आंखों को भी ठीक कर दी होती है। ये देखकर जूजियान बहुत खुश हो जाता है और बाई को थैंक्स बोलता है। इसके बाद जूजियान बाई को अपने साथ गार्डन में ले जाता है जहाँ जूजियन बाई से बताता है, जब मैं छोटा था तो कुछ डीमन ने हमारे फैमिली को मार दिया और दादी ने मेरा देखभाल किया और मुझे इतना बड़ा किया। तभी जूजियन को मालूम चल जाता है कि बाई उससे प्यार करती है और दोनों एक अच्छे लवर बन जाते हैं। तभी वहाँ पर बुरे डीमन हंटर आ जाते हैं और बाई उनको देखकर उनके ऊपर अटैक करने लगती है। ये देखकर जूजियन बाई से बोलता है, इन्हें मत मारो, छोड़ दो। तभी एक डीमन हंटर बाई को चाकू मार देता है, जिससे बाई घायल हो जाती है। ये देखकर जूजियन बाई को बचाने के लिए जाता है, मगर तभी पीछे से बाई के ऊपर एक डीमन हंटर चाकू से मार देता है और बाई गुस्सा होकर अपने असली रूप में आ जाती है और बहुत तेज से फूंक मारती है, जिससे सारे डीमन हंटर दूर चले जाते हैं। लेकिन तभी जूजियन पहाड़ पे से नीचे गिर जाता है और ये देखकर बाई जूजियान को बचाने के लिए जाती है और जूजियान को बचा लेती है। जब जूजियान को होश आता है तो वो अपने आप को जंगल में पाता है जो व्हाइट स्नेक के ऊपर होता है और जूजियान भी बाई के असली रूप को देख लेता है, मगर बाई बहुत ही ज्यादा घायल होती है और वो अपने इंसान के रूप में आ जाती है। जब जूजियान बाई को टच करता है तो उसका बॉडी बहुत ही ज्यादा ठंडा होता है और वो ये देखकर कुछ लकड़ियों को लाता है और उसमें आग लगा देता है, जिससे बाई को गर्मी मिल सके और वो ठीक हो जाए। जब जूजियन बाई के हाथों के पल्स को चेक करता है तब वो नहीं चल रहा होता है। जूजियन ये देखकर रोने लगता है क्योंकि उसे लग रहा था कि अब बाई मर गई है। तभी बाई को होश आता है और वो जूजियन को रोते हुए देखकर उसे शांत करवाती है और वो कहती है, डीमंस के हार्ट बीट नहीं होते। तभी जूजियन को जंगल में कुछ गाँव वालों की आवाज सुनाई देती है और उन सभी से बचने के लिए जूजियन बाई को जंगल से बाहर ले जाता है, जहां उसे एक नदी दिखती है और नदी के किनारे एक नाव भी होता है। ये देखकर जूजियन नाव के मालिक से बोलता है, हमें इस नदी के उस पार ले चलो, और नाव का मालिक राजी भी हो जाता है। जब दोनों नाव में बैठकर जा रहे होते हैं तभी वहाँ पर ग्रीन स्नेक आ जाती है जो अपने बहन को घायल देखकर जूजियान को मारना चाहती है, लेकिन व्हाइट स्नेक अपने बहन से बोलती है, मैं जूजियान से प्यार करती हूँ, तुम इसे नहीं मार सकती और इसने मुझे नहीं मारा है। तभी नाव का मालिक अपने असली रूप में आ जाता है जो मास्टर ही होते हैं और जूजियान से कहते हैं, इंसान और शैतान कभी एक नहीं हो सकते। ये सुनकर ग्रीन स्नेक मास्टर पे अटैक कर देती है, लेकिन मास्टर ज्यादा पावरफुल होते हैं और दोनों डीमन स्नेक के ऊपर अटैक करके उनको घायल कर देते हैं और जूजियान भी नदी में गिर जाता है, जो ये देखकर उदास हो जाता है और मास्टर से बोलता है, प्लीज इन दोनों स्नेकों को छोड़ दीजिए, अगर आप ऐसा करेंगे तो मैं आपका स्टूडेंट बन जाऊंगा और आपके साथ डीमंस को पकड़वाने में हेल्प करूंगा। ये सुनकर मास्टर उन दोनों स्नेक डीमंस को छोड़ देते हैं और जब व्हाइट स्नेक ये देखती है तो वो बहुत उदास हो जाती है क्योंकि वो अपने प्यार को नहीं खोना चाहती। इसके बाद मास्टर जूजियान को अपने स्कूल लेकर आते हैं जहाँ पर उसका फ्रेंड भी होता है और जूजियान का फ्रेंड मास्टर से पूछता है, अब आप कहाँ जा रहे हैं? तो वो बताते हैं, मैं उन बुरे डीमन हंटरों का पता लगाने जा रहा हूँ क्योंकि वो सब इंसानों के दिल को निकाल कर मार रहे हैं। और मास्टर ये बोलकर वहाँ से चले जाते हैं। इसके बाद हमें उन बुरे डीमन हंटरों को दिखा जाता है जो अपने लीडर से कहते हैं, हम लोगों ने व्हाइट स्नेक को पकड़ने की कोशिश की लेकिन हम लोगों को व्हाइट स्नेक घायल करके भाग गई। ये सुनकर उनका लीडर उन सभी से बोलता है, अगर तुम लोग व्हाइट स्नेक को मेरे पास नहीं लाए तो मैं तुम लोगों को मार दूंगा। दूसरी तरफ हम उन दोनों डीमन स्नेक को देखते हैं जहाँ पर ग्रीन स्नेक अपने बहन से बोलती है, क्या जूजियान अब भी आपसे प्यार करता है? तो व्हाइट स्नेक ग्रीन स्नेक से कहती है, हम दोनों को मास्टर से बचाने के लिए जूजियान ने ऐसा किया और एक बात मैं जानती हूँ, जूजियान मुझसे बहुत प्यार करता है।
दूसरी तरफ हमें जूजियान को दिखाया जाता है जो अपने प्यार बाई को बहुत मिस कर रहा होता है, लेकिन अब बाकी स्टूडेंटों को भी पता चल गया होता है कि जूजियान व्हाइट स्नेक से प्यार कर रहा था और सब जूजियान का मजाक बनाकर उड़ाने लगते हैं। तभी वहाँ पर बुरे डीमन हंटर आ जाते हैं जिन्हें लगता है कि ये सब व्हाइट डीमन स्नेक को कैद करके रखे हैं और बुरे डीमन का मास्टर सभी से कहता है मुझे व्हाइट स्नेक दे दो नहीं तो मैं तुम सभी को मार डालूंगा। ये देखकर जूजियान का फ्रेंड समझ जाता है यही वो डीमन हंटर है जिन्हें मास्टर पकड़ना चाहते हैं। तभी वहाँ पर जूजियान आ जाता है और डीमन हंटरों से बोलता है तुम्हें लोग इंसानों को मार रहे हो ना, और सारा इंजाम उन बेचारे स्नेकों पर लग रहा है। ये सुनकर सारे डीमन हंटर उन सभी के ऊपर अटैक करने लगते हैं, लेकिन ये डीमन हंटर ज्यादा पावरफुल होते हैं और सारे स्टूडेंटों को मार के घायल कर देते हैं। दूसरी तरफ जूजियान का फ्रेंड उससे बोलता है जल्दी से तुम व्हाइट स्नेक के पास जाओ और मैं जानता हूँ वो कहाँ है, वो पहाड़ के उस पार है, जाओ और उसे बचाओ। लेकिन जूजियान अपने फ्रेंड से बोलता है मैं तुम्हें इस हालत में छोड़कर नहीं जा सकता, इसलिए जूजियान अपना अम्ब्रेला अपने फ्रेंड को देकर भेज देता है और सारे डीमंस जूजियान को अकेला पाकर उससे बहुत मारते हैं। तभी वहाँ पर उस विलेज का कांस्टेबल आ जाता है जिसे देखकर बुरे डीमन का मास्टर बोलता है ये सब अपने मास्टर से बता देना, और वो ये बोलकर वहाँ से चला जाता है। लेकिन अब जूजियान के फ्रेंड को बुरे डीमन हंटर पकड़ लेते हैं और बुरे डीमन हंटर जूजियान के फ्रेंड से बोलते हैं अगर तुमने हमारी हेल्प नहीं की व्हाइट स्नेक को पकड़ने में तो हम तुम्हें मार डालेंगे। ये सुनकर जूजियान का फ्रेंड डर जाता है। दूसरी तरफ हमें उन दोनों डीमन स्नेकों को दिखा जाता है जो आपस में बात कर रही होती हैं कि हम उन बुरे डीमन हंटर को नहीं छोड़ेंगे और उन्हें मार डालेंगे। तभी वहाँ पर बुरे डीमन हंटर आ जाते हैं और ग्रीन स्नेक उन्हें देखकर उनसे फाइट करने लगती है और ये देखकर जूजियान का फ्रेंड बाई को उसका अम्ब्रेला दे देती है और बाई जूजियान के अम्ब्रेला को देखकर उसको याद करने लगती है और इसका फायदा उठाकर जूजियान का फ्रेंड बाई के पेट में चाकू मार देता है जिससे बाई घायल हो जाती है और उसे लगता है कि ये सब जूजियान ने करवाया है। जब ग्रीन स्नेक ये देखती है तो जूजियान का फ्रेंड को अपने टेल से मारकर दूर फेंक देती है और बाई को जाकर पकड़ लेती है। तभी वहाँ पर जूजियान भी आ जाता है जो व्हाइट स्नेक को घायल देखकर रोने लगता है और वो बाई से पूछता है ये किसने किया, तब वो बताती है तुम्हारे फ्रेंड ने किया। ये सुनकर जूजियान डीमन हंटरों से लड़ने लगता है, लेकिन डीमन हंटर ज्यादा पावरफुल होते हैं और वो जूजियान के ऊपर अटैक करके उसको घायल कर देते हैं। ये देखकर व्हाइट स्नेक जूजियान को अपनी सारी पावर्स दे देती है और उसे वहाँ से दूर भेज देती है। तभी वहाँ पर बुरे डीमन हंटरों का लीडर आ जाता है जिससे व्हाइट स्नेक की सोल चाहती है जिससे वो और ज्यादा पावरफुल हो सके और लीडर दोनों स्नेक डीमनों को कैद कर लेता है। इसके बाद जब लीडर व्हाइट स्नेक के सोल पावर को लेने के लिए जाता है तब ग्रीन स्नेक उसको बुलाती है और वो लीडर से बताती है व्हाइट स्नेक के अंदर उसका सोल पावर नहीं है और वो लीडर से डील करती है अगर तुम मुझे यहाँ से जाने दोगे तो मैं व्हाइट स्नेक के सोल पावर को ला सकती हूँ, अगर मैं वापस नहीं आई तो तुम मेरे बहन को मार सकते हो। और चैन लीडर को यकीन दिलाने के लिए उसको अपना हार्ट निकाल कर दे देती है। ये देखकर बाई नाराज हो जाती है क्योंकि उसे लगता है कि चैन ने उसे धोखा दिया है। तभी वहाँ पर चैन आ जाती है जो अपने साथ निंजा वीपन को ली होती है। दरअसल निंजा वीपन बहुत ही ज्यादा पावरफुल होता है और इस वीपन के यूज से हम लीडर को मार सकते हैं।
और चैन अपने प्लान को बाई से बता देती है। दूसरी तरफ हमें जूजियान को दिखाया जाता है जो व्हाइट स्नेक को बहुत ही ज्यादा मिस कर रहा होता है। तभी वहाँ पर चैन आ जाती है और जूजियान को सारी बातें बता देती है। इसके बाद चैन जूजियान के हर्ट को निकाल लेती है क्योंकि कोई इमोर्टल इंसान ही लीडर को मार सकता है। और आप लोग सोच रहे होंगे कि जूजियान जिंदा कैसे है, क्योंकि जूजियान के अंदर व्हाइट स्नेक का पावर सोल होता है जिससे वो जिंदा है। इसके बाद चैन और जूजियान लीडर को मारने के लिए जाते हैं। जब दोनों वहाँ पर पहुंचते हैं तो जूजियान का फ्रेंड और बाकी डीमन हंटर उन्हें अंदर नहीं जाने देते हैं। तभी वहाँ पर जूजियान के मास्टर आ जाते हैं जिन्हें अब सारी सच्चाई पता चल गई होती है और मास्टर अपनी पावर से सारे डीमन हंटरों को रोकते हैं। मास्टर जूजियान से बोलते हैं जल्दी जाओ और व्हाइट स्नेक को बचाओ। इसके बाद जब जूजियान अंदर जाता है तो व्हाइट स्नेक को कैद देकर उसको आजाद करता है और जूजियान व्हाइट स्नेक को घायल देकर उसकी सारी पावर्स उसे लौटा देता है, जिससे जूजियान वहीं मर जाता है। दूसरी तरफ मास्टर जूजियान के फ्रेंड से बोलते हैं तुम इन बुरे डीमन हंटरों के चक्कर में व्हाइट स्नेक को मारने चले थे। तभी वहाँ पर लीडर आ जाता है और मास्टर के सारे स्टूडेंट के पावर सोल को ले लेता है, जिससे सब वहीं मर जाते हैं और मास्टर और ग्रीन स्नेक ये देखकर लीडर से लड़ने लगते हैं। दूसरी तरफ व्हाइट स्नेक जूजियान को मरा हुआ देखकर गुस्सा हो जाती है और अपने डीमन के रूप में आ जाती है और डीमन के लीडर के ऊपर अटैक करने लगती है। मगर लीडर ज्यादा पावरफुल होता है और वो व्हाइट स्नेक के पावर सोल को अपने अंदर लेने लगता है। ये देखकर मास्टर जूजियान के अंदर अपनी कुछ पावर डाल देते हैं जिससे वो जिंदा हो जाता है और निंजा वेपन को लेकर डीमन के पीछे घुसा देता है, जिससे लीडर वहीं मर जाता है और जूजियान के अंदर मास्टर की पावर खत्म होने से जूजियान नीचे गिर जाता है। इसके बाद भाई जूजियान के बॉडी के पास आकर रोने लगती है। तभी वहाँ पर कांस्टेबल आ जाता है जिसके पास कुछ हेवन की पावर होती है और कांस्टेबल जूजियान के अंदर अपनी कुछ पावर्स डाल देता है जिससे वो कुछ समय के लिए जिंदा हो जाता है। जूजियान बाई से कहता है अगर तुम मुझे अगले जन्म में फिर से मिली तो मैं तुम्हें फिर इन बुरे डीमन हंटरों से बचाऊंगा। व्हाइट स्नेक ये सुनकर जूजियान से बोलती है चाहे जितना समय क्यों न लग जाए मैं तुम्हारा इंतजार करती रहूंगी। उसी टाइम कांस्टेबल की पावर खत्म हो जाती है और जूजियान पूरी तरह से मर जाता है और सब जूजियान को दफन कर देते हैं। इसके बाद हमें सौ साल बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर बाई जूजियान के कब्र को देखकर उसको याद कर रही होती है, जहाँ पर बाई को मैसेज मिलता है कि जूजियान किसी मेडिकल स्टोर पे काम करता है और बाई और चैन जूजियान से मिलने के लिए उस मेडिकल स्टोर पे जाते हैं जहाँ पर वो नहीं होता है और स्टोर का मालिक बाई से कहता है जिन्हें आप ढूंढ रही हो वो बाहर गया है। ये सुनकर दोनों बहुत खुश हो जाती हैं। फिर हमें जूजियान को दिखाया जाता है जो उसी रास्ते पर होता है जहाँ वो बाई से मिला था और इसी सीन से मूवी खत्म हो जाती है। अगर दोस्तों आपको मेरी एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तब तक के लिए guys bye bye, tata, take care.